तो हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? आई होप कि बेहतर होगे और बेहतर तरीके से अपनी पढ़ाई कर रहे होगे। ये एक बेहतर सा इक्वेशन है और ये एक सस्ता सवाल है, नीट 2024 में आया हुआ। पेपर ही सस्ता था तो सस्ता सवाल सस्ते डॉक्टर बनेंगे लोग, क्या करेंगे भैया, डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आ ही नहीं रहा आजकल। तो यहाँ से displacement x is equal to यहाँ से फाइव साइन यहाँ से pi t plus pi by two है, तो यहाँ से x प्लस फाइव साइन यहाँ से pi by t plus pi by four है और represent the motion of particle execute simple harmonic amplitude और time period of the motion. अगर ये इक्वेशन दे रखा है तो इससे हमें amplitude और टाइम पीरियड हमें निकालना है। Amplitude और टाइम पीरियड की यहाँ से तुम बात करोगे यार, amplitude और यहाँ से टाइम पीरियड की बात करोगे, ये वाली amplitude और टाइम पीरियड का, तो amplitude तो फाइव हो जाएगा भाई। इसको कंपेयर कर दो standard equation y is equal to A sine omega t से, इसे कंपेयर करोगे तो amplitude कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। तो ये, ये amplitude फाइव में सब में है। दूसरा तुम अगर देखोगे फेज का यहाँ से डिफरेंस है, फेज का डिफरेंस है, तो अगर तुम यहाँ से कंपेयर करने जाओगे, यहाँ से कंपेयर करने जाओगे y equal to A sine omega t से, तो तुम्हें पता चलेगा यहाँ से y equal to A sine omega t, y equal to A sine omega t से इसका और इसका कंपेयर करोगे तो फेज फाई जो है pi by three, amplitude pi और ओमेगा के प्लेस पे यहाँ पाई है, ठीक है ना। तो अगर मैं इसको देखोगे ओमेगा, तो ओमेगा टी के प्लेस पे पाई टी है, तो टी ने टी को तो ओमेगा यहाँ से आ जाएगा पाई, तो पाई ने पाई को तो फ्रीक्वेंसी आ जाएगा वन बाई टू। तो फ्रीक्वेंसी अगर वन बाई टू है तो फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू होता है वन अपन टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड यहाँ से दो सेकंड आ जाएगा और amplitude फाइव आ जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। दैट इज यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन सही है। Thank you, bye bye, take care.